दोस्तों, पहले तो आपको मेरा नमस्कार। आज मैं आपके सामने एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो शायद सबका फेवरेट होता है और ये मेरा तो बहुत ही फेवरेट है। आज मैं बनाने वाली हूँ मूंग दाल की kachori. तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिए हैं मूंग दाल। इसे मैं ओवरनाइट सोक करके रख देती हूँ। आप चाहे तो दो से तीन घंटा इसे छोड़ सकते हैं हैं लेकिन दो से तीन घंटे इसे आप फूलने देना पड़ पड़ना ज़रूरी है। तो ये मेरी मूंग दाल देखिए फूल चुकी है। तो इसे अब हम दरदरा पीस लेंगे। इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं डालेंगे। ये देखिए, और इसमें कुछ पीसेस भी नज़र आ रही होगी मूंग दाल की, क्योंकि इससे मैंने पूरा दरदरा पीसा है। और अब एक पैन में मैं घी गर्म करूँगी। घी की जगह आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जाएगा एक टीस्पून के करीब जीरा, एक टीस्पून के करीब सौंफ, थोड़ा सा हींग, और अब जाएगा एक टीस्पून के करीब हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून के करीब ब्लैक पेपर का पाउडर, एक टीस्पून के करीब धनिया पाउडर, एक टीस्पून के करीब रेड मिर्ची का पाउडर, एक टीस्पून के करीब गरम मसाला और एक टीस्पून के करीब चाट मसाला। यहाँ पे चाट मसाला मैंने यहाँ इसलिए यूज़ किया है क्योंकि मेरे पास आमचूर पाउडर नहीं था और गिंगर जिंजर पाउडर भी नहीं था। ये आमचूर पाउडर की जगह मैंने यहाँ चाट मसाला का यूज़ कर दिया। अब यहाँ पे मैंने हाफ कप के करीब बेसन इसमें ऐड कर दिया। बेसन को मैं दो से तीन मिनट तक हमें भून लेना है। ये देखिए, भून लेने के बाद अब जाएगा एक टीस्पून के करीब नमक और दो से दो टीस्पून के करीब यहाँ चीनी, पीसी हुई चीनी भी आप ले सकते हैं। चीनी डालने से ना ये जो मूंग दाल का टेक्सचर है वो बेटर है, उसका जो टेस्ट है वो मीठा आता है, थोड़ा सा मीठा रहता है यहाँ पे। तो अब हम यहाँ पे पिसी हुई मूंग दाल को ऐड कर दिया और इसे भी हम दो से तीन मिनट तक हमें अच्छे से भून लेना है और गैस का आँच हमें हमेशा लो रखना है। अब यहाँ पे आ, इसकी आटा बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कप आटा और एक कप मैदा लिया है। आप चाहे तो पूरा मैदा इसमें यूज़ कर सकते हैं। हेल्थ वाइज मैदा आटा यूज़ करना ज़्यादा अच्छा होता है। आप जाएगा एक एक टीस्पून के करीब अजवाइन, थोड़ा सा नमक और यहाँ पे तेल या घी दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे तेल का यूज़ किया है। तो अब हमें पूरे आटे को अच्छे से मिक्स कर लेना है तो है तब मसल मसल के, और ये आपका आटा है ना मुट्ठी बनना चाहिए। अब यहाँ पे मैंने हल्का गर्म पानी लिया है। इस हल्का गर्म पानी लेने से क्या होता है ना, कचौड़ियाँ जो है वो खास्ता बनती है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें मिलाना है, ना ज़्यादा पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, एकदम हल्का हल्का डालना है, गीला नहीं होना चाहिए आपका आटा और आटा जो है हल्का टाइट होना चाहिए। यहाँ पे मेरी ये आटा गुथ गई है तो अब हम इसे साइड कर लेते हैं। तो और अब हम तेल गर्म करने के लिए चना देते हैं। फिर से हम आटा को दस मिनट छोड़ के मिक्स कर लेते हैं ताकि जो तेल है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पे लोइया बना के अब हम आटे में स्टफिंग कर देते हैं, मूंग दाल की स्टफिंग। मूंग दाल को मैंने यहाँ गोल गोल कर लिया था, ये देखिए, और उसे स्टफ करके मैं इसे बेल लेती हूँ। ये हमें पूड़ी की साइज के जैसे हमें सारे कचौड़ियों को बेल लेना है। और हमें ध्यान रखना है कि जो मैंने तेल यहाँ पे गर्म करने के लिए रखा था वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इससे क्या होता है, कचौड़ियाँ खास्ता नहीं बनेगी, एकदम लो फ्लेम होना चाहिए तेल का। और अब मेरी सारी कचौड़ियाँ ये जो है बेला गई, बेल लिया है मैंने। अब हम इसे तल लेते हैं। अब ये देखिए, आपको तेल दिख रहा होगा, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, एकदम हल्का गर्म है। तो अब हम कचौड़ियों को डालते जाएंगे और धीरे-धीरे हमें पलटते जाना है, हल्का हल्का पक जाए तो। और आपको दिख रहा होगा कचौड़ियाँ कैसे फूल रही है यहाँ पे। ये देखिए, कचौड़ियाँ फूली फूली ये तब बनती है ना जब हम गैस का आंच एकदम लो रखेंगे। ज़्यादा आंच रखने से कुरकुरी भी नहीं बनती है और फूलेगी भी नहीं आपकी। और ये देखिए, आप एक बार kachori बनाने में ना आपको 10 से 15 मिनट लग ही जाएगा। और इसी तरीके से आप सारी कचौड़ियाँ बना लीजिए, आ, सारी कचौड़ियाँ बना लीजिए। और इसे आ, इसके साथ आप धनिया और इमली की चटनी बना लीजिए, सॉस ले लीजिए, और अगर लगे तो आलू की सब्ज़ी, आलू टमाटर की सब्ज़ी बना लीजिए। इसके साथ भी kachori काफ़ी अच्छी टेस्टी लगता है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.